साथियों तीन अगस्त, यहां पर आप देख लीजिएगा, तीन अगस्त, तीन अगस्त को वाल्मीकि समाज है, वाल्मीकि समाज कोर्ट में जा रहा है और इसके ऊपर स्टे आने वाला है। यानी कि नब्बे परसेंट मान के चलिए ये जो कदम है इससे नब्बे परसेंट स्टे इसके ऊपर आ सकता है। अगर उनको। जय हिंद साथियों, नमस्कार। Sarthak Classes Paota के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों आज अपन चर्चा करेंगे सेशन के अंदर Rajasthan nagar palika bharti है सफाई कर्मचारी की। सफाई कर्मचारी की भर्ती है, यह कोर्ट के अंदर जा रही है। अब कोर्ट के अंदर जा रही है, इसका मतलब हो गया कि ये भर्ती भी है रुकने वाली है। क्या वाकई ये भर्ती रुकेगी? क्या इसके ऊपर स्टे आएगा? स्टे आने की प्रोसेस क्या होती है? किस प्रकार से कोर्ट है भर्ती के ऊपर स्टे डालता है, कौन सी हेडिंग के अंदर स्टे डालता है, इन सभी विषयों के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि साथियों आपको इस चैनल के ऊपर इस भर्ती से जुड़ी हुई हर एक अपडेट यहाँ पर मिल जाती है। तो साथियों पहले जो वाल्मीकि समाज था वो आंदोलन कर रहा था, लेकिन साथियों आप सभी को देखो, आप सभी को भी पता है इस समाज के अंदर ज़्यादा कोई अमीर लोग तो है नहीं। अब वहाँ पर जो नेता वगैरह हैं, नेता वगैरह तो वहाँ पर पहुँच जाते हैं, लेकिन साथियों बार बार में गांवों से कोई लोग हैं या फिर शहरों से लोग हैं, उनको वहाँ पर बुलाते हैं, वो काम धंधा छोड़कर आते हैं, तो वो अधिक संख्या में वहाँ पर अब है वो नहीं पहुँच रहे। और उनकी बात है बिल्कुल सही तरीके से जो सरकार है वो नहीं सुन रही है, क्योंकि सरकार उसी की बात सुनती है, अधिकारी उसी की बात सुनते हैं जिनके पास बहुमत होता है। दो चार पांच आदमियों से वहां पर काम नहीं चलता, क्योंकि वहां पर वह भी सोचते हैं अगर पिचानवे पिचानवे कैंडिडेट अगर सहमत हैं और पाँच परसेंट पाँच परसेंट अगर कैंडिडेट सहमत नहीं है तो इसका मतलब तो हो गया कि पाँच परसेंट के अंदर गड़बड़ है, तो वो भी इस, इनकी बात है वो नहीं सुनते। तो साथियों तीन अगस्त, यहां पर आप देख लीजिएगा, तीन अगस्त, तीन अगस्त को वाल्मीकि समाज है, वाल्मीकि समाज कोर्ट में जा रहा है और इसके ऊपर स्टे आने वाला है। ये जो रिकॉर्डिंग है, ऑडियो रिकॉर्डिंग कल दोपहर को मेरे को प्राप्त हो गई थी। पता लगने के लिए तो तीन दिन पहले ही, तीन से चार दिन पहले ही पता लग गया था कि वाल्मीकि समाज है ऐसा कोई कदम उठा रहा।
लेकिन कुछ ठोस सबूत मेरे पास नहीं था, क्योंकि आप सभी को बताने के लिए मेरे को कोई ठोस सबूत भी चाहिए, क्योंकि आप इतनी हज़ारों की संख्या के अंदर देख रहे हो, विश्वास कर रहे हो, तो आपको कोई ना कोई ठोस सबूत तो देना जरूरी है। तो ठोस सबूत है, कल दोपहर के अंदर, कल दोपहर के अंदर मेरे पास पहुंचा, उसकी मैंने जांच पड़ताल की, बिल्कुल सही है वो। और तीन अगस्त को, तीन अगस्त को वाल्मीकि समाज है कोर्ट के अंदर जा रहा है। अब कोर्ट के अंदर जा रहा है, वकील वगैरह से सब कुछ बातचीत हो चुकी है, बस जो पैसे वगैरह है, पैसे वगैरह इकट्ठे कर रहे हैं, लगभग पचास हज़ार के आसपास, पचास हज़ार के आसपास यहाँ पर वकील साहब ने इनसे पैसे मांगे हैं, क्योंकि वकील है जो तो पचास हज़ार तो देखो बिल्कुल कम ले लिए इन्होंने वकील साहब ने, लेकिन जो भी वकील होते हैं इनसे कम के अंदर कोई भी केस नहीं लड़ता है। वो भी कोई जैक वगैरह लगा लोगों की इन्होंने कांटेक्ट किया था। तो पचास हज़ार के अंदर वकील वगैरह हो चुका है, बिल्कुल सारा काम हो चुका है, बस पैसे जमा करवाने की वहाँ पर थोड़ी लापरवाही हो रही है। पैसे जमा होते ही इनको यहाँ पर तारीख मिल जाएगी। तारीख मिलते ही अब आगे की जो प्रोसेस होती है स्टे आने की भर्ती के ऊपर, वो क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो इनकी जो सुनवाई है लगभग यहाँ पर होगी, इनकी जो फर्स्ट सुनवाई है, फर्स्ट सुनवाई के अंदर क्या होता है, केस की सुनवाई करता है जो वहाँ पर जज होता है वो, उनको ऐसा लगता है जज को कि यार कुछ ना कुछ गड़बड़ है यार, तो इस केस को एक्सेप्ट करता है। और साथियों आगे मैं आपको ये और बताऊंगा कि एक भर्ती के ऊपर स्टे किस बात के ऊपर ला रहे हैं, कि ऐसे ही स्टे आ जाता है, ऐसे नहीं आता है। ये भर्ती के ऊपर स्टे ला रहे हैं तो किस बात के ऊपर ला रहे हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो साथियों पहले यहाँ पर फर्स्ट हेडिंग होगी, फर्स्ट हेडिंग होने के बाद में यहाँ पर जो कैश वगैरह एक्सेप्ट वगैरह हो जाएगा इनका। अब एक्सेप्ट होने के बाद में जो सेकंड हेडिंग होगी, जो सेकंड होगी, पहले देखो फर्स्ट में तो क्या होगा, फर्स्ट के अंदर जो नोटिस जारी कर देगा जज है जो, अगर उसको ऐसे लगेगा ना एक्सेप्ट हो जाएगा ना, केस एक्सेप्ट हो जाएगा, इसका मतलब यहाँ पर नोटिस है, बोर्ड को नोटिस है, वो जारी कर देगा। सेकंड हेडिंग के अंदर क्या होता है, इसके अंदर अगर जज को ये लगता है कि यार वाकई इन लोगों के साथ अन्याय हो रहा है, तो इसके ऊपर स्टे है वो जारी कर देता है सेकंड हेडिंग के अंदर। अब ये लोग हैं कुछ वाल्मीकि समाज के, अदर समाज के भी हैं इसके अंदर, ये लोग किस बात के ऊपर स्टे लेकर आ रहे हैं, तो देखो कुछ कैंडिडेट तो जा रहे हैं कि हमारे को पहले कोर्ट ने ज्वाइनिंग देने के लिए बोल दिया था पिछली जो वैकेंसी हुई थी उसके अंदर, लेकिन यहाँ पर बोर्ड है, बोर्ड यहाँ पर हमारे को ज्वाइनिंग नहीं दे रहा है। यानी कि कोर्ट तो बोल दिया कि ज्वाइनिंग दो इनको, और बोर्ड है वो बोर्ड ज्वाइनिंग नहीं दे रहा। तो ये है, ये बिल्कुल ये मान के चलिए आप, बिल्कुल ठोस कदम है इनका, इसके ऊपर स्टे जरूर आ सकता है। या तो नब यानी कि नब्बे परसेंट मान के चलिए ये जो कदम है इससे नब्बे परसेंट स्टे इसके ऊपर आ सकता है। अगर उनको ज्वाइनिंग नहीं देते हैं तो कोर्ट ये बोलेगा कि भाई मैंने इनको ज्वाइनिंग देने के लिए बोल दिया, फिर ज्वाइनिंग क्यों नहीं दे रहे, पहले पहले वालों को तो ज्वाइनिंग दो, भर्ती तो बाद में निकालना। तो इसके ऊपर देखो स्टे आने का पूरा पूरा चांस है अगर इनको ज्वाइनिंग नहीं देते हैं तो। अब कुछ साथी टेंशन में हो जाएंगे कि सर इसके ऊपर तो स्टे आ रहा है, स्टे आने से क्या होगा? स्टे आने से ये हो जाएगा कि भर्ती है वो रुक जाएगी, भर्ती की प्रक्रिया है वो स्टे आते ही रुक जाएगी, इसका मतलब है कोर्ट के अंदर भर्ती है वो चली जाएगी। कुछ साथी ये बोलेंगे कि सर हम तैयारी करें या नहीं करें, फिर अगर इसके ऊपर स्टे आने वाला हो तो ना करें। देखो साथियों अभी कोई कन्फर्म नहीं है, अभी वाल्मीकि समाज है लगभग तीन अगस्त को कोर्ट के अंदर जा रहा है, इसके बाद में आंदोलन भी करेगा, जहां तक मेरे को सूचना लगी है उसके अनुसार। तो तीन अगस्त को कोर्ट के अंदर जा रहा है। और देखो प्रक्रिया है, भर्ती की जो प्रक्रिया है वो चलती रहेगी, रुकने वाली नहीं है जब तक कोर्ट का स्टे ऑर्डर ना आ जाए। तो भर्ती की जो प्रक्रिया है वो चलती रहेगी। अब आगे कोर्ट वगैरह को कुछ लगता है तो आपको देखो टेंशन ऐसे नहीं सोचना है कि बस तैयारी ना करे, सभी को तैयारी कंटिन्यू रखनी है। क्या पता कोर्ट ऐसे बोल दे इनको ज्वाइनिंग अभी दो और बोर्ड अभी ज्वाइनिंग दे दे उनको, ये है ना, तो फिर स्टे आने का कोई चांस ही नहीं है। अगर उनको ज्वाइनिंग दे देगा पिछले वालों को तो फिर स्टे आने का कोई चांस ही नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो तैयारी है अपनी तैयारी बिल्कुल कंटिन्यू रखना है आपको रेगुलर। अगर आपने बुक है अभी तक बुक नहीं खरीदी है, जिसने बुक खरीद ली ना तो वो बुक को पढ़ते रहिए, बुक के बाहर नहीं जाएगा, ये आप मान के चलिए। और जिसने बुक नहीं खरीदी है वो बुक को ज़रूर खरीद ले, ताकि आपको इस बुक से यानी कि इंटरव्यू के अंदर इतना प्रॉफिट होने वाला है कि जो भी आप पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको लगभग लगभग इसी के अंदर से आने वाले हैं, क्योंकि ये जो बुक है तीन टीमों के द्वारा तैयार की गई है। हमारी टीम के द्वारा, एक प्रेजेंट के अंदर जो नगर निगम के अंदर कार्यरत हैं उनके द्वारा, और एक जो सफाई कर्मचारी हैं जीडी के अंदर उनके द्वारा ये बुक है तैयार की गई है। तो उनको देखो बिल्कुल एक्सपीरियंसधारी बंदे हैं, गवर्नमेंट कर्मचारी हैं और गवर्नमेंट अधिकारी वहाँ पर आपके इंटरव्यू लेने वाले हैं। तो आप सभी को किसी प्रकार की कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जिसने बुक खरीद ली बुक को कंटिन्यू पढ़ते रहिए, जिसने बेच ले रखा है बेच के अंदर ये मान के चलिए जो भी डाल रखा है सभी को कंटिन्यू रेगुलर पढ़ते रहिए, देखते रहिए, और कुछ दिन के अंदर आप सभी को निःशुल्क ट्रेनिंग भी दी जाएगी। जिसने बैच ज्वाइन कर रखा है उसको निःशुल्क ट्रेनिंग भी दी जाएगी। अभी तो ऑफर चल रहा है साढ़े चार सौ रुपये का, जो बैच है अपना साढ़े चार सौ रुपये का ऑफर चल रहा है, यानी कि साढ़े चार सौ रुपये के अंदर आप खरीद सकते हो। नौ सौ रुपये का है लेकिन साढ़े चार सौ रुपये के अंदर आप इस बैच को खरीद सकते हो। साढ़े चार सौ रुपये के अंदर ही आपको यहाँ पर नगर पालिका के अंदर बुला करके ट्रेनिंग दी जाएगी, एक जो सफाई कर्मचारी का ठेकेदार होता है उसके द्वारा। क्योंकि देखो यूट्यूब के ऊपर जो साथी जुड़े हुए हैं सभी बोलेंगे कि सर हमारे को क्यों नहीं, तो देखो हज़ारों की संख्या के अंदर आप जुड़े हुए हो, तो देखो सभी को देखो देना किसी भी हालत में पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पर मैंने एक मुहिम स्टार्ट की थी, जो भी साथी बैच को ज्वाइन कर रखा है जिन्होंने भी, तो उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि यार हम तो इस चीज़ के अंदर पीछे रह गए, इस चीज़ के अंदर पीछे रह गए, किसी को ऐसा नहीं लगना चाहिए। सभी को बिल्कुल कम फीस के अंदर, निःशुल्क ही है, फीस के अंदर कहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी। तो किसी प्रकार की कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है साथियों। आज के इस सेशन के अंदर अपने यहीं तक रहते हैं। फिर भी अगर आपका किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन रहा हो तो क्वेश्चन करके कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ सकते हो। कमेंट बॉक्स का रिप्लाई मैं बहुत जल्दी देने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।